पेश है मुम्ब्रा का आलीशान ढाबा, जहां का स्वाद आपको छू जाए और आप अपने परिवार और दोस्तों के साथ यहां पर क्वालिटी टाइम बिता सकते हैं। स्पेशल डिश में पाए chicken achari dry, chicken housing dry, Saloni dry, खब्सा rice और भी लजीज पकवान, बेवरेज, आइसक्रीम और फालूदा, फ्री होम डिलीवरी। इसके अलावा दस्तरखान, फैमिली रूम, वलीमा और बर्थडे सेलिब्रेशन स्पेस अवेलेबल। तो आज ही आए आलीशान फैमिली ढाबा।
किसको दिया था बुरखा? दिखा बुरखा दिखा। ऋषिका को दिया था। कभी भागने वाला था?
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. मुंबई में बुर्का और सोने के गहने का लालच देकर 13 साल की बच्ची से निकाह का दबाव बनाने का मामला सामने आने के बाद स्थानीय लोगों ने दो लड़कों की पिटाई कर दी है। बताया जा रहा है कि नाबालिग लड़की को इस्लामी धर्मांतरण के लिए धमकी दी गई थी। 13 साल की लड़की को पिछले कई दिनों से परेशान किया जा रहा था। बच्चे की मां ने बताया है कि उनकी बेटी का पीछा किया जा रहा था। आरोपी न सिर्फ अश्लील इशारे करते थे बल्कि गालियां भी बकते थे। सोने के गहने और बुर्का का लालच देकर इस्लामी धर्मांतरण करने के लिए कहा जाता था। ये घटना मुंबई के उपनगर भायंदर की है। महाराष्ट्र पुलिस ने इस मामले में तत्काल कार्रवाई करते हुए दो लोगों को गिरफ्तार भी किया है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार बच्ची की मां ने बताया है कि 20 साल का मुनव्वर मंसूरी और अज़ीम मंसूरी उनकी बेटी को प्रताड़ित कर रहे थे। रात के करीब 8:30 बजे मुनव्वर मंसूरी बच्ची को एक इमारत की छत पर ले गया। वहां उसे चैन, अंगूठी और बुर्का देकर उस पर निकाह के लिए दबाव बनाया। ना मानने पर धमकी दी। लड़की को फुसलाते हुए मुनव्वर मंसूरी ने उसे अपने साथ भाग जाने के लिए भी कहा था। मां ने अपनी शिकायत में कहा है कि जब उनकी बेटी ने इनकार कर दिया तब मुनव्वर मंसूरी ने उस पर बंदूक तान दी, साथ ही गोली मारकर हत्या करने की धमकी दी। बच्ची ने अपनी मां को पूरी घटना के बारे में बताया, जिसके बाद पुलिस में इसकी शिकायत दर्ज कराई गई और पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ पॉक्सो एक्ट के तहत धाराएं लगाई है। स्थानीय लोगों को जब इस घटना के बारे में पता चला तो लोगों ने आरोपियों की पकड़कर जमकर धुनाई भी कर दी है और इसका वीडियो अब सोशल मीडिया में भी सामने आया है। लड़की को डराने के लिए नकली बंदूक का इन दोनों ने इस्तेमाल किया था, जिसे पुलिस ने जब्त भी कर लिया है। घटना सोमवार 12 जून 2023 की है। यौन शोषण का मामला दर्ज किया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार पुलिस ने बताया है कि दोनों आरोपी शनिवार तक रिमांड पर रहेंगे, जिसके बाद उन्हें जेल भेज दिया जाएगा।
कोई कुछ मत बोलो।
बुर्का तूने दिया था ना?
आराम से, जोर से बोल।
किसको दिया था बुर्का? दिखा बुर्का दिखा। इशिका को दिया था। कभी दिया था?
जोर से बोलना, जोर से बोलना, आवाज नहीं है, 10 बार बोलूं।
कभी दिया था?
संडे को दिया था।
कभी दिया था? तूने संडे को बुर्का दिया था। आज कितना दिन हो गया? 5 दिन हो गया। कभी भागने वाला था तो बुर्का क्यों दिया था? प्यार करता था तो इसके लिए दिया था। रोज के पहनने के लिए बुर्का दिया था। ये बिना बुर्के का नहीं चल सकता था क्या रे?
चल सकता था, लेकिन उसने बोला था ना, अच्छा लगता था। फिर मार खाएगा।
लड़के बोले थे, लड़के बोले थे, लड़के बोले थे, तू बोला था ना अभी मैं दिया था।
नहीं बोल, क्या बोला था? ये लड़की ने बोला था ना बुर्का चाहिए, ठीक है। लड़की को लेंगे, ये लड़की को लेंगे अपन सामने।
हाँ, अभी तू बोला था ना मैं दिया था।
मुकेश बात सुनने का। रिकॉर्डिंग है।